Rgujaratnews में आपका स्वागत है। पिछले दस साल में पूरे भारत में जो अत्याचार हो रहा है उसका महासम्मेलन दिल्ली में हो रहा है। उसमें अहमदाबाद के पूर्व विधायक गयासुद्दीन शेख जा रहे हैं, उनसे बात करेंगे और क्या है पूरा महासम्मेलन। गयासुद्दीन भाई, आपका Rgujaratnews में स्वागत है और दिल्ली में दिसंबर में जो महासम्मेलन हो रहा है उसके बारे में क्या कहना चाहोगे आप?
पहली दिसंबर के दिन दिल्ली के रामलीला मैदान में हिंदुस्तान के दलित समाज के सबसे बड़े नेता, पूर्व सांसद, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर उदित राज जी द्वारा एक महासम्मेलन होने जा रहा है। वो सम्मेलन दलित, ओबीसी, माइनॉरिटीज, मुस्लिम और आदिवासियों का सम्मेलन है। उस सम्मेलन का जो उनका मुख्य एजेंडा जो है कि देश में जाति जनगणना होनी चाहिए और जाति जनगणना होने के बाद जिसकी जितनी आबादी है उस आबादी के लिहाज से उनको अनामत बढ़ानी चाहिए। पचास टका अनामत का जो मामला है, उसकी जो मर्यादा है उसको ख़त्म करनी चाहिए और बस्ती के जाति के जो पेपर पे इलेक्शन होना चाहिए, ईवीएम पर नहीं। दूसरा, सामाजिक न्याय सभी को मिलना चाहिए, सभी का जो, जो है विकास हो, सभी की समृद्धि हो, उन बातों को भी उसमें रखा है। और सबसे बड़ी बात उसके अंदर जो उन्होंने लेकर के आए हैं कि पहली मर्तबा आज बहुत सालों के बाद, दस बारह सालों के बाद कि किसी हिंदू लीडरशिप ने और दलित लीडरशिप ने मुस्लिम समाज की खुलकर के बात की है। उन्होंने जो वक्फ सुधार भी लाया है उसकी मुखालफत में डॉक्टर उदित राज ने जो जेपीसी के समक्ष जाकर भी अपना विरोध दर्ज कराया था और अभी भी इस सम्मेलन में ये मुद्दा भी है। साथ साथ में जो देश में भड़काऊ भाषण हो रहे हैं, जो मॉब लिंचिंग हो रही है, उसके खिलाफ भी उन्होंने कहा है कि अगर जमीयत उलमाए हिंद और डॉक्टर और मौलाना असद मदनी अगर मुझे परमिट करते हैं तो मैं सुप्रीम कोर्ट में मुस्लिम समाज की इन बातों को लेकर के जाऊंगा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस तरीके से उनकी शान में बार बार तौहीन हो रही है, मुसलमानों को, इस्लाम को गाली दी जाती है, तो इन सब बातों को लेकर के जिस तरह हमने देखा कि रामगिरी ने, जिस तरीके से नितेश राणे ने, नरसिम्हानंद ने, सबसे बड़ी दुख की बात है तो कि जिनके जिम्मे ये देश का संविधान चलाने की जिम्मेदारी है, उसकी रक्षा करने की जिम्मेदारी है, वो भारत के सम्माननीय प्रधानमंत्री खुद कहते हैं कि एक है तो सेफ है, आपकी जो है मंगलसूत्र लेके चले जाएंगे, आपकी भैंस चुरा लेंगे। मैं मानता हूं कि इतनी बड़ी लोकशाही का प्रधानमंत्री अगर इस तरीके की बात करेगा तो मैं मानता हूं कि बहुत ही दुख बात है। गृह मंत्री जो देश की जो होम मिनिस्ट्री चला रहे हैं, उनकी हाजिरी में वो खुद भी तो ब-, बोलते ही हैं, लेकिन उनकी हाजिरी में जो एक घिसा पीटा पुराना बूढ़ा फिल्म स्टार मिथुन चक्रवर्ती, जिसको अभी चलने का भी होश नहीं है, वो आदमी वहां से खड़े रह करके मुस्लिम समाज के खिलाफ की बात है। पूरी जिंदगी वो आदमी ने से वो करा और उसको सभी समाजों ने साथ दिया। और ऐसे वक्त तो ऐसे वक्त में गृह मंत्री बार बार के जब तक भारतीय जनता पार्टी है वहां तक हम मुस्लिम समाज को अनामत नहीं देंगे, लिख लो। तो मैं गृह मंत्री से पूछना चाहता हूं, किस मुस्लिम समाज ने तुम्हारे पास अनामत मांगी है?
तुमको जो इंसाफ देना है, इंसाफ तो तुम देते नहीं हो। हम तो कभी, हमने कभी मुस्लिम समाज ने हिंदुस्तान में भीख नहीं मांगी है। हमने मांगा है, हमारा संवैधानिक अधिकार मांगा है। हमने मांगा है देश में जो है रूल ऑफ लॉ लागू होना चाहिए, कायदे का राज प्रस्तावित होना चाहिए। और हमने मांगा ये है कि जो सबको मिलता है तो बिना भेदभाव के हमको भी मिलना चाहिए। हमने ज़्यादा की बात कभी भी इस सरजमी हिंदुस्तान पे नहीं की है, ना हम करने वाले हैं। हम इस देश में भाड़ुआत नहीं, हम मालिक हैं। हमारे पास ऑप्शन था, था खुला ऑप्शन था कि हम पाकिस्तान जा सकते थे, लेकिन हमने पाकिस्तान को ठुकराया, जिन्ना की पॉलिसी को ठुकराया। हमने जो था उस वक्त में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बातों को माना, गांधी जी पे भरोसा किया और हम लोगों ने जो था इस देश के साथ में रहने का फैसला किया। इस देश के सच्चे राष्ट्रभक्त हमने हज़ारों हमारे उलमा इकराम, वो जमीयत उलमा हिंद की भी जानिब से हो और दीगर भी हो, तो हज़ारों उलमा इकराम ने शहादत दी है। लाखों मुस्लिमों ने भी हमारे सेक्युलर हिंदू भाइयों के साथ, स्वतंत्रता सेनानियों के साथ, हिंदू भाइयों के साथ मुस्लिम समाज ने भी कुर्बानी देने में कोई कमी पेशी नहीं की है। बल्कि हमारी जो संख्या थी उसके आधार पर कुर्बानी का अगर रेशियो निकालोगे तो हमारा रेशियो मुसलमानों का सबसे ज़्यादा उसमें आएगा। तो इस देश के लिए हमने कुर्बानी, देश हमारा है और हम ये चाहते हैं कि इसमें संवैधानिक लागू। तो मैं आपके माध्यम से सभी को एक ही अपील करना चाहूँगा कि डॉक्टर उदित राज इतना अच्छा सम्मेलन करने जा रहे हैं, सभी की बातों को लेकर के दलित, आदिवासी, ओबीसी, मुस्लिम की बात कर रहे हैं, गरीब ऊंची जाति के लोग, उनके लिए भी उनको कोई ऐतराज नहीं है, सभी को पसमानदा पसमानदा है, परेशान परेशान है। तो सभी की बात जब हो तो उसमें गुजरात के लोगों से अपील करूंगा, एनजीओ से अपील करूंगा, समझदार लोगों से अपील करूंगा कि 1 दिसंबर के रामलीला मैदान के कार्यक्रम में हम सबको जाना चाहिए और डॉक्टर उदित राज जी के हाथ को मजबूत करना चाहिए और देश की गंगा जमनी तहजीब को जो है हमको आगे बढ़ाना चाहिए।
और मुझे आपसे आपसे ये पूछना चाहूँगा, योगी आदित्यनाथ जिन्होंने कहा था कि बटोगे तो कटोगे, उस पर आप क्या कहोगे?
योगी आदित्यनाथ देश के सबसे बड़े राज्य का मुख्यमंत्री, उनको जहर उगलने के सिवाय दूसरी उनके पास कोई बात होती नहीं है। असल में तो बांटने का और काटने का दोनों काम ही योगी जी करते हैं, उनका काम ही यह है। हम तो ये कहते हैं कि सबको मिलजुल कर चलना पड़ेगा, सबको एक दूसरे के साथ चलना पड़ेगा। हम मुसलमान तो ये चाहते हैं कि भारत जो है हमारा ये देश, ये विश्व की महासत्ता बने, हमारा राज्य गुजरात वो देश का नंबर वन राज्य बने और हमारे देश भारत का डंका पूरे हिंदुस्तान में लहराए और हमारे देश की जो एकता, भाईचारा, जो अमन है वो बरकरार रहे, हमारे देश की सद्भावना बन रहे। लेकिन दुख के साथ कहना पड़ता है कि योगी आदित्यनाथ हो, आसाम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्व शर्मा हो, अब मुख्यमंत्री की बात तो दूर रही, जब देश के प्रधानमंत्री और देश के गृहमंत्री ऐसी बात करेंगे तो स्वाभाविक है कि नीचे के जो लोग हैं वो तो ये बातें करेंगे। यानी एक बेशर्मी की हरीफाई चल रही है कि कौन बड़ा बेशर्म है।
और सुप्रीम कोर्ट में से तीन जजमेंट आई है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
बहुत खुशी की बात है कि सत्यमेव जयते, बहुत खुशी है हमको कि आज भी हमको हमारी न्यायपालिकाओं पे भरोसा है। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने पंद्रह दिन में तीन जजमेंट बहुत अच्छे दिए, जिससे इस अंधेरे में उजाले की किरण जागी है। एक तो मदरसा की जो वैधता पे था, कायदे पे जो सवाल था, उसको बरकरार रखते हुए मदरसे कायदे से देश में है और उनको सबको अपना अधिकार है, वो सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है उसके बारे के अंदर उसका जो माइनॉरिटी स्टेटस था, लघुमती दर्जा था, उसको बरकरार रखने का उसके एक जजमेंट आया। तीसरा, बुलडोजर की राजनीति के खिलाफ जो है, जो गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट ने दी, तो मैं मानता हूं कि हमारा जो भरोसा संविधान पे था, देश में कानून का राज प्रस्तावित है, वो और मजबूत हुआ है। और उम्मीद है कि आने वाले दिनों के अंदर भी ये जो मॉब लिंचिंग और जो ये भड़काऊ भाषण है, उनके खिलाफ भी supreme court suo motu complaint दायर करके सुओ सुओ मोटो अपनी लेके पिटिशन लेके उनके खिलाफ भी ज़बरदस्त सख्त तरीके से कानूनी जो डंडा है उसको पछाड़ेगी और इनको दिशा निर्देश देगी कि देश की अखंडता, एकता और भाईचारे के लिए सभी को संयम में रहना है, सभी को कानून का पालन करना है। कोई ऐसी बात नहीं करी जिससे एक दूसरे के धर्म की, किसी दूसरे की भावना आहत हो, क्योंकि हम तो कहते ही हैं, मुस्लिम समाज तो हमेशा कहता है हिंदू समाज हमारे बड़े भाई समान है, एक रथ के दो पहिए हैं और हमको साथ में मिलजुल कर रहना ही है और हम रहना चाहते भी हैं। तो मैं आपने मुझे मुझे वक्त बुलाया, मेरा इंटरव्यू लिया, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। फिर से एक मरतबा गुजरात के सभी जिम्मेदार समझदार लोगों से, दानिश्वर से अपील करता हूँ कि एक दिसंबर के कार्यक्रम में हम लोग रामलीला मैदान नई दिल्ली पहुँचे और डॉक्टर उदित राज जी की जी के डोमा परिसंवाद कार्यक्रम के अंदर मजबूती के साथ जुड़े और नाइंसाफी के खिलाफ अपनी आवाज़ को बुलंद करें।
खूब खूब आभार आपका। ये थे गयासुद्दीन शेख जो पूर्व धारासभ्य है, उनकी अपील है कि एक दिसंबर के दिन जो दिल्ली में महासम्मेलन रामलीला मैदान में होने जा रहा है, वहाँ मोटी संख्या में लोग जाए। रईस सैयद, अहमदाबाद।
देश में आदिवासी हैं वहाँ पर चार होने चाहिए ताकि ये लगे कि ये बहुजन है ये बहुजनों का है।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
और बहुजन के प्लेटफॉर्म से ही लड़ाई लड़ी जा सकती है। वक्फ बोर्ड की लड़ाई अगर मुसलमान लड़ेंगे तो हिंदू मुसलमान हो जाएगा।
बिल्कुल।
मुसलमान जो भी मुद्दा उठा रहा है अपना कायदे का मुद्दा अच्छा मुद्दा वो हिंदू मुसलमान में हो जाता है।
बिल्कुल, डाइवर्ट कर दिया था उस मुद्दे
हाँ मुसलमान को भी अपनी स्ट्रेटेजी बदलनी चाहिए कि वो बहुजन के साथ लड़े।
बिल्कुल।
और हम तो इसीलिए वक्फ वक्फ बचाओ नारा भी है। एक दिसंबर को जो दिल्ली की रामलीला मैदान में रैली है।
जी।
गुजरात से गयासुद्दीन जी हैं उनसे बड़ा हमें सहयोग मिल रहा है। वो भी हैं बहुत बहुत सारे लोग हैं।
हुँ, हुँ। तो इसमें डॉक्टर साहब
मुझे लगता है कि अब तस्वीर बदलेगी एक दिसंबर से जब दलित ओबीसी माइनॉरिटी आदिवासी आएँगे।
हुँ, हुँ।
एक बात मैं और कहना चाहता हूँ पार्टियों को मुसलमान लोग को लोगों की शिकायत है कि पार्टियाँ उनके बारे में अब बोलना बंद कर दी है।
जी। अनटचेबल मान लिया है मुसलमानों को।
अब मुसलमानों को तो समझना चाहिए क्यों?
क्योंकि जिस तरह से बीजेपी आरएसएस ने माहौल पैदा कर दिया, अगर उचित लोग भी हैं, कई पार्टियां हैं, चाहे कांग्रेस हो, चाहे आरजेडी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, और बहुत सारी पार्टियां सेकुलर हैं, या नहीं कि वो उनको जब मुस्लिम के साथ अन्याय हो रहा है, ईसाई के साथ अन्याय हो रहा है, तो उनको तकलीफ नहीं होती, लेकिन मजबूर है। अंतिम उद्देश्य होता है। और ना पार्टियां बनती क्यों हैं?
बिल्कुल।
पार्टियां पार्टियां कोई संतगिरी के लिए नहीं बनती।
बिल्कुल। बिल्कुल।
राजनीतिक पार्टी का परिभाषा ही यही है कि a group of the people, they will fight for certain ideology and for that they will capture the political power. When they come into power, they will implement those ideology.
Ideology से।
तो पोलिट ये जो कहते हैं राजनीति कर रहे हैं, तो राजनीतिक पार्टी को राजनीति नहीं करेगी और क्या करे?
और क्या करेगी?
ये जो गलत यहाँ का तो मीडियोकर मीडिया डफर लोग हैं, उसको कहते हैं राजनीति कर रहे हो, तो राजनीति करना कौन सा आ, गलत बात है?
बिल्कुल।
तो आ, सही राजनीति गलत राजनीति में फर्क है। उसमें क्या है कि जैसे कि आ, अब स्कोप नहीं रह गया कि पॉलिटिकल पार्टी आपके बारे में खुल के बोल पाए।
बिल्कुल।
उसका दूसरा मुसलमानों को तरीका निका, निकालना चाहिए। सोशल प्लेटफॉर्म पर वोट का किसी को लालच नहीं होता, हम तो बोल सकते हैं।
बिल्कुल।
तो अब सामाजिक सत्ता से लड़ना चाहिए, सामाजिक ताकत से लड़ना चाहिए।
बिल्कुल।
जब एक सामाजिक न्याय बन जाएगा, सामाजिक न्याय का व्यक्ति चाहे भारतीय जनता पार्टी में भी होगा तो भी वो भारतीय जनता पार्टी को वोट देने से एक बार सोचेगा, क्योंकि वो मन से शोषण के खिलाफ है, मन से मनुवाद के खिलाफ है, मन से सवर्ण सत्ता के खिलाफ है।
बिल्कुल, तो खुद उसकी वैल्यू उसकी बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
इसलिए सामाजिक न्याय का आंदोलन कहीं भी चले, किसी के द्वारा चले, वो सेकुलर पार्टी को ही फायदा है उसका।
बिल्कुल।
कांग्रेस जैसे पार्टी हो या कहा जा सकता है कि डीएमके हो, समाजवादी पार्टी हो, टीएमसी हो, हाँ, कि उनको अपने आप ही फायदा होगा।
इंडिया गठबंधन की जितनी भी सेकुलर पार्टियां हुई। बिल्कुल।
ये हमारा प्लेटफॉर्म नॉन पॉलिटिकल है, इसमें ये नॉन पॉलिटिकल, इसमें बीजेपी के भी एमपी, कांग्रेस के एमपी, मुस्लिम समाज सबको बुलाएंगे, आइए आप क्या बोलना चाहते हैं यहाँ पर, रहेगा ये नॉन पॉलिटिकल।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब इसमें आप जो जी, जी, जी।
हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसकी आइडियोलॉजी ऐसी है, जो सामाजिक न्याय की बात करेगा वो वो हाँ, वो, वो उसका फायदा ही अपने आप इंडिया गठबंधन में जा ही रहा और कहीं जा ही नहीं सकता।
हम्म, हम्म। उसके लिए आपका मंच है आप। तो इसमें आप जो देश के जो 40 मुस्लिम सांसद हैं राज्यसभा लोकसभा के मिलाकर, उसके अलावा अलग-अलग राज्यों के जो मुस्लिम एमएलएज हैं, क्या उनको भी आप दावत देंगे, उनको भी बुलाएंगे अपने मंच पर आप?
हाँ बिल्कुल, हमने अपने साथी हैं शाहिद अली जी से, मैं गयासुद्दीन जी से भी कहूँ, आपसे भी कहूँगा और लोगों से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि उनको आमंत्रित करें, हम लिखेंगे, उनको बुलाया जाए और आकर के भाई यहाँ पर बोले, यहाँ बोल सकते हो।
बिल्कुल।
यहाँ हिंदू मुसलमान का डर तो नहीं है, यहाँ वोट का दरकार है नहीं।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
यही एक प्लेटफॉर्म है जो जहाँ कर सकते हैं।
जहाँ सब साथ मिलकर एक आवाज़ उठा सकते हैं।
और मुस्लिम के साथ अन्याय हो रहा है, पार्टियां जानती हैं, लोग जानते हैं, लेकिन बोल नहीं रहे।
बोलना नहीं चाह रहे हैं,
नहीं बोल बोलना चाह रहे हैं, डर तो है कि चुनाव हार जाएंगे, पार्टी हार जाएगी।
लेकिन डर है उनको बोलने का कि वोट हमारा कट जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा, आम आदमी जो है लेमैन समझता नहीं कि अरे ये तो मुसलमानों का फायदा उठा रहे हैं, मुसलमानों का फायदा, वो नहीं जानते कि मेजोरिटी जन मेजोरिटी है।
बिल्कुल बिल्कुल
और इस देश का मतदाता कितना समझदार है सब जानते हैं।
बिल्कुल।
पंद्रह लाख रुपया सबके खाते में आएंगे, दो करोड़ रोजगार मिलेगा।
आज तक इंतजार है।
वही आदमी कहता है कि मेरा जो वाक्य है पत्थर में लकीर का है, तो इस देश की जनता को मूर्ख न समझा जाए। फिर भी जनता वोट दे रही, विश्वास कर रही, भाषण तो नहीं। अरे भैया, दोनों चीजें वो आदमी कह रहा है कि पत्थर की लकीर है मेरी कही हुई बात, और बात एक भी नहीं सही होती, फिर भी वोट देते।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो मतदाता का भी स्तर क्या है, वोटर का भी लेवल सोच का क्या है, क्या उसको इतना नहीं दिखाई पड़ रहा?
बिल्कुल
उसको कितना भी कोई बेवकूफ बने तो इतना दिख नहीं रहा उसको। तो उसके हिसाब से भी देखना चाहिए कि आम लोगों का कितना लोकतांत्रिकरण अभी हुआ है। अभी लोकतांत्रिकरण नहीं हुआ।
बिल्कुल।
फॉर एग्जाम्पल के तौर पर कोई भी कार्यकर्ता आएगा तुरंत पांव छू लेगा। मैं बड़ा नफरत करता हूँ पांव छूने, मैं समझ हाँ नहीं, इसलिए नफरत करता हूं कि वो अपने को हमसे नीचे सोच रहा है।
नीतीश कुमार पैर छू रहे थे अभी कुछ दिन पहले मोदी के, वो
क्यों सोच रहा है, मेरे बराबर क्यों नहीं सोचता, भले वोटर।
एहसास कमतरी का शिकार है हम लोग।
हाँ, तो लोकतांत्रिकरण इस देश में कभी रहा नहीं, जातियों का देश रहा, व्यक्ति की पूजा होती रही।
बिल्कुल
तो लोकतांत्रिकरण में सौ दो सौ वर्ष लगेगा कि नहीं लगेगा, क्या होगा नहीं। मैं इतना तकलीफ में हूं, या आईसीसी में जाऊं, कहीं भी जाऊं, अच्छा नेता पांव छुआना बड़ा पसंद करते हैं, और चेले जितने हैं वो जात के धर से पांव छूएंगे। अरे भाई क्यों छूते हो तुम? ये लोकतंत्र के खिलाफ है, लोकतांत्रिकरण हुआ ही नहीं समाज का, देश का, उसका लाभ उठा रहे हैं।
बिल्कुल।
इसलिए कहेंगे दो करोड़ रोजगार देंगे और नहीं दिया, और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मेरी बात पत्थर की लकीर की है, और जनता समझ, जनता इस चीज को भी नोटिस नहीं कर पाती कि बेटी उठा ले जाएंगे, मतलब मुसलमान बेटी उठा ले जाएंगे, घुसपैठिए यहाँ के, यहाँ के मुसलमान घुसपैठियों बता रहे हैं।
बिल्कुल
अरे भाई बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स आपके पास है, ग्यारहवां साल हो गया, घुसपैठिए आए तो आए कैसे?
बिल्कुल।
और आप ग्यारह साल क्या कर रहे थे? आप अंडा दे रहे थे, आपने निकाल देते अगर आपको लगता है। इसके पहले पांच साल सरकार आपकी रही तो भी कह रहे घुसपैठी है। तो जिस तरह के इससे भी ज्यादा नफरती बयान दिया जा रहा है, तो मैं तो गयासुद्दीन जी ने कहा, तो हमने कहा, उन्होंने अरशद मदनी जी से बात किया, तो अरशद।